हेलो स्टूडेंट्स, हमारे YouTube channel science platform में आपका स्वागत है। आज का हमारा video संबंधित है एनसीईआरटी विज्ञान कक्षा आठ से। इस video में अध्याय 16 अर्थात प्रकाश चैप्टर में दिए गए अभ्यास के सभी प्रश्नों का उत्तर हम जानेंगे। आपके एनसीईआरटी बुक्स के exercise में जितने तरह के क्वेश्चंस दिए गए हैं सभी क्वेश्चंस को हम बारीकी से समझेंगे और उसका उत्तर लिखेंगे। इस प्रकार ये video आपके लिए काफी हेल्पफुल होने वाली है। इस video को आप लास्ट तक जरूर देखें। तो आइए video हम शुरू करते हैं। देखते हैं अभ्यास का पहला प्रश्न। मान लीजिए आप एक अंधेरे कमरे में हैं। क्या आप कमरे में वस्तुओं को देख सकते हैं? क्या आप कमरे के बाहर वस्तुओं को देख सकते हैं? व्याख्या कीजिए। इस प्रश्न में बताया गया है कि आप एक ऐसे कमरे के अंदर हैं जहां कोई प्रकाश नहीं है, तो ऐसी स्थिति में क्या कमरे के अंदर रखी वस्तुओं को आप देख पाएंगे? साथ ही साथ इसमें पूछा गया है कि क्या आप बाहर की वस्तुओं को देख पाएंगे? तो आइए इस प्रश्न का हम उत्तर लिखते हैं। चूंकि कमरे में प्रकाश नहीं है इसलिए हम कमरे के अंदर वस्तुओं को नहीं देख सकते। वस्तुओं को देखने के लिए प्रकाश की उपस्थिति अनिवार्य है। चूंकि कमरे के अंदर कोई प्रकाश नहीं है इसलिए कमरे के अंदर रखी वस्तुओं को हम नहीं देख पाएंगे। यदि कमरे के बाहर प्रकाश हो तो हम खिड़की के शीशे से बाहर की वस्तुओं को देख सकते हैं। अगर कमरे के बाहर प्रकाश उपस्थित हो तो हम कमरे के खिड़की में लगे शीशे के द्वारा हम बाहर की वस्तुओं को देख सकते हैं क्योंकि बाहर प्रकाश है। इस प्रकार इस प्रश्न का जवाब पूरा हुआ। अब हम अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न संख्या दो, नियमित तथा विसरित परावर्तन में अंतर बताइए। क्या विसरित परावर्तन का अर्थ है कि परावर्तन के नियम विफल हो गए हैं? इस प्रश्न में हमें अंतर स्पष्ट करना है नियमित परावर्तन और विसरित परावर्तन के मध्य। साथ ही हमें यह बताना है कि क्या विसरित परावर्तन में परावर्तन के नियम विफल हो जाते हैं। तो आइए इस प्रश्न का हम उत्तर लिखते हैं। सबसे पहले हम लिखेंगे नियमित परावर्तन क्या है। दर्पण जैसे चिकने पृष्ठ से होने वाले परावर्तन को नियमित परावर्तन कहते हैं। जब प्रकाश का परावर्तन ऐसे पृष्ठ से हो जो चिकना हो, जैसे कि दर्पण, तो इस प्रकार के परावर्तन को नियमित परावर्तन कहा जाता है। इस प्रकार के परावर्तन में सभी समांतर किरणें परावर्तित होने के पश्चात समांतर ही रहती हैं। जब प्रकाश का नियमित परावर्तन होता है, यानी प्रकाश किसी दर्पण के द्वारा परावर्तित होती है, तो ऐसी स्थिति में क्या होता है कि प्रकाश की समानांतर किरणें दर्पण पर आपतित होती हैं और परावर्तन के बाद सभी किरणें पुनः समानांतर रूप में ही परावर्तित हो जाती हैं। इस प्रकार के परावर्तन को नियमित परावर्तन कहा जाता है।
इसी प्रकार अगर हम बात करें विसरित परावर्तन की, तो हम कह सकते हैं खुरदरे पृष्ठ से होने वाले परावर्तन को विसरित परावर्तन कहते हैं। जब प्रकाश का परावर्तन किसी ऐसे पृष्ठ से हो जो कि चिकना न हो, जो कि खुरदरा हो, इस प्रकार के प्रकाश के परावर्तन को विसरित परावर्तन कहा जाता है। इस प्रकार के परावर्तन में सभी समानांतर किरणें परावर्तित होने के पश्चात समानांतर नहीं रहती है। जब प्रकाश की समानांतर किरणें किसी खुरदरे पृष्ठ पर आपतित होती हैं तो परावर्तन के पश्चात ये समानांतर किरणें समानांतर नहीं रह पाती हैं। परावर्तन के नियम का पालन विसरित परावर्तन में भी होता है। इस प्रश्न में हमसे पूछा गया था कि क्या विसरित परावर्तन में परावर्तन के नियम विफल हो जाते हैं? इसका जवाब होगा नहीं, विसरित परावर्तन में भी परावर्तन के नियम का पालन होता है। विसरित परावर्तन में पृष्ठ खुरदरे रहने के कारण परावर्तित किरणें समानांतर नहीं रहती हैं। ऐसा देखा जाता है कि जब विसरित परावर्तन होता है तो आपतित समानांतर किरणें परावर्तन के पश्चात समानांतर नहीं रहती हैं। इसका कारण यह है कि पृष्ठ चिकना नहीं बल्कि खुरदरा है। तो इस प्रकार ये जो असमानांतर हो जाती हैं किरणें, इसका कारण है पृष्ठ का खुरदरापन। परंतु परावर्तन के नियम का पालन हर हाल में होता है, चाहे वह नियमित परावर्तन हो या विसरित परावर्तन। इस प्रकार इस प्रश्न का जवाब पूरा हुआ। अब हम अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तीन। निम्न में से प्रत्येक के स्थान के सामने लिखिए। यदि प्रकाश की एक समानांतर किरण पुंज इनसे टकराए तो नियमित परावर्तन होगा या विसरित परावर्तन होगा। प्रत्येक स्थिति में अपने उत्तर का औचित्य बताइए। इस प्रश्न में हमें कुछ उदाहरण दिए जाएँगे और हमें बताना है कि इसमें जो परावर्तन होगा वह नियमित परावर्तन होगा या विसरित परावर्तन होगा। साथ ही हमें कारण भी बताना है। तो आइए देखते हैं इस प्रश्न में क्या दिया गया है। प्रश्न संख्या क, पॉलिश युक्त लकड़ी की मेज। अब इसका उत्तर क्या होगा? इसमें नियमित परावर्तन होगा क्योंकि मेज की सतह पॉलिश युक्त है। जब प्रकाश की किरणें पॉलिश युक्त लकड़ी की मेज पर आपतित होती हैं तो इसमें जो प्रकाश का परावर्तन होगा वह नियमित परावर्तन होगा क्योंकि मेज की सतह पॉलिश युक्त है। प्रश्न ख में है चौक पाउडर। जब प्रकाश की किरण चौक पाउडर पर आपतित होती है तो इसमें परावर्तन किस प्रकार का होगा? विसरित परावर्तन होगा या नियमित परावर्तन होगा? इसका उत्तर हम लिखेंगे विसरित परावर्तन होगा क्योंकि इसकी सतह खुरदरी है। अगला है गत्ते का पृष्ठ। विसरित परावर्तन होगा क्योंकि इसकी सतह भी खुरदरी है।
घ नंबर में दिया गया है संगमरमर के फर्श पर फैला जल। इस स्थिति में नियमित परावर्तन होगा क्योंकि संगमरमर के फर्श पर फैला जल चमकदार एवं चिकनी है। इस प्रकार इसमें नियमित परावर्तन होगा। दर्पण के द्वारा किस प्रकार का परावर्तन होगा? इसमें नियमित परावर्तन होगा क्योंकि दर्पण की सतह चमकदार तथा पॉलिश है। अगला है कागज का टुकड़ा। इसमें विसरित परावर्तन होगा क्योंकि इसकी सतह खुरदरी है। अब आइए हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अभ्यास का प्रश्न संख्या चार। इसमें पूछा गया है परावर्तन के नियम बताइए। प्रकाश के परावर्तन के निम्नलिखित दो नियम हैं, पहला नियम और दूसरा नियम। पहला नियम बताता है आपतन कोण तथा परावर्तन कोण आपस में बराबर होते हैं। जब भी प्रकाश का परावर्तन होता है तो इसमें आपतन कोण का मान और परावर्तन कोण का मान बराबर होता है। यह प्रकाश के परावर्तन का पहला नियम है। प्रकाश के परावर्तन का दूसरा नियम बताता है आपतित किरण आपतन बिंदु पर अभिलंब तथा परावर्तित किरण एक ही तल में होते हैं। जब प्रकाश की एक किरण किसी सतह पर आपतित होती है तो प्रकाश के इस किरण का परावर्तन होता है। इस स्थिति में आपतित किरण, अभिलंब तथा परावर्तित किरण तीनों एक ही तल में होते हैं, यानी एक ही समतल में होते हैं। इस प्रकार प्रकाश के परावर्तन के दो नियम होते हैं। अब हम अगला प्रश्न देखते हैं। स्टूडेंट्स, इस video में आगे बढ़ने से पहले आप इस video को लाइक जरूर करें क्योंकि ये video आपके लिए काफी फायदेमंद होने वाली है। साथ ही दूसरे स्टूडेंट्स इस video से लाभ उठा सके, इसलिए इस video का लिंक आप दूसरे स्टूडेंट को भी शेयर जरूर करें। अगर आप हमारे YouTube channel science platform को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके ऑल पर सिलेक्ट कर लें। अब आइए अगला प्रश्न हम देखते हैं। अगला है प्रश्न संख्या पांच। इसमें बताया गया है यह दर्शाने के लिए कि आपतित किरण, परावर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर अभिलंब एक ही तल में होते हैं, एक क्रियाकलाप का वर्णन कीजिए। जैसा कि हम जानते हैं कि प्रकाश के परावर्तन में आपतित किरण, परावर्तित किरण और आपतन बिंदु पर अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। इस बात को पुष्टि करने के लिए हमें एक क्रियाकलाप का वर्णन करना होगा। तो आइए इस प्रश्न का हम उत्तर लिखते हैं। इस क्रियाकलाप के द्वारा हम यह सिद्ध करेंगे कि आपतित किरण, परावर्तित किरण और आपतन बिंदु पर डाले गए अभिलंब तीनों एक ही समतल में होते हैं। इसके लिए हम कल्पना करेंगे कि किसी दीवार पर एक दर्पण लगा हुआ है अब इस दीवार के सामने जो जमीन है उस पर दो पतले पतले पाइप रखे गए हैं। ये पाइप इस तरह से रखे गए हैं ताकि अभिलंब के साथ ये समान कोण बनाए। अब एक पाइप से होकर प्रकाश की एक किरण को आपतित कराएंगे दर्पण पर। अब प्रकाश के परावर्तन के पश्चात ये किरण यानी परावर्तित किरण दूसरे पाइप से बाहर निकल जाएंगे। इससे ये पता चलता है कि आपतित किरण, परावर्तित किरण और आपतन बिंदु पर डाले गए अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। तो हम लिख सकते हैं दीवार पर एक समतल दर्पण को स्थिर करेंगे। अब फर्श पर दीवार के लंबवत एक रेखा खींचेंगे। चित्र में दिखाए अनुसार दो पतली पाइप को अभिलंब के साथ समान कोण बनाते हुए रखेंगे। जब एक पाइप से होते हुए किसी प्रकाश की किरण को गुजारा जाता है तो यह पाया जाता है कि परावर्तित किरण दूसरे पाइप से निकलती है। यह प्रमाणित करता है कि आपतित किरण, परावर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर डाले गए अभिलंब एक ही तल में होते हैं। इस प्रकार इस प्रश्न का जवाब पूरा हुआ। अब हम अगला प्रश्न देखते हैं। अब प्रश्न संख्या छह, नीचे दिए गए रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला पूछा गया है, एक समतल दर्पण के सामने एक मीटर दूर खड़ा एक व्यक्ति अपने प्रतिबिंब से कितने मीटर दूर दिखाई देता है? तो जब कोई एक व्यक्ति किसी समतल दर्पण के सामने एक मीटर की दूरी पर खड़ा होता है तो इसकी जो प्रतिबिंब बनती है वह दर्पण के पीछे दर्पण से एक मीटर की दूरी पर बनता है। यानी व्यक्ति और प्रतिबिंब के मध्य की जो दूरी होगी वह होगी एक मीटर प्लस एक मीटर यानी दो मीटर। तो हम कह सकते हैं कि एक समतल दर्पण के सामने एक मीटर दूर खड़ा एक व्यक्ति अपने प्रतिबिंब से दो मीटर दूर दिखाई देता है। अगला प्रश्न है, यदि किसी समतल दर्पण के सामने खड़े होकर आप अपने दाएं हाथ से अपने डैश कान को छुएं तो दर्पण में ऐसा लगेगा कि आपका दायां कान डैश हाथ से छुआ गया है। जब कोई व्यक्ति किसी समतल दर्पण के सामने खड़ा होता है तो उसका जो प्रतिबिंब बनता है वह इस प्रकार बनता है कि व्यक्ति का दायां भाग और प्रतिबिंब का बायां भाग, और उसी प्रकार व्यक्ति का बायां भाग और प्रतिबिंब का दायां भाग एक जैसा होता है। यानी जो प्रतिबिंब बनता है वह इस प्रकार बनता है कि वस्तु का दायां भाग प्रतिबिंब के बाएं भाग से संबंध रखता है। तो यानी इसमें जो सही शब्द भराएगा वह इस प्रकार भराएगा कि यदि किसी समतल दर्पण के सामने खड़े होकर आप अपने दाएं हाथ से अपने बायां कान को छुएं तो दर्पण में ऐसा लगेगा कि आपका दायां कान बायां हाथ से छुआ गया है।
अगला प्रश्न पूछा गया है, जब आप मंद प्रकाश में देखते हैं तो आपकी पुतली का साइज क्या हो जाता है? सही जवाब होगा बड़ा हो जाता है, क्योंकि जब हम मंद प्रकाश में वस्तुओं को देखते हैं तो हमारी आंख अधिक से अधिक प्रकाश को आंख के अंदर प्रवेश करने की अनुमति देता है, यानी उस स्थिति में पुतली का जो साइज है वह बड़ा हो जाता है। अगला प्रश्न है, रात्रि पक्षियों के नेत्रों में शलाकाओं की संख्या की अपेक्षा शंकुओं की संख्या क्या होती है? नेत्र की रेटिना में दो प्रकार की तंत्रिका कोशिका होती हैं, शंकु कोशिका और शलाका कोशिका। शंकु कोशिका उस वक्त कार्य करती है जब प्रकाश की तीव्रता अत्यधिक होती है और शलाका कोशिका उस वक्त कार्य करती है जब प्रकाश की तीव्रता बहुत ही कम होती है। जो रात्रि पक्षियां होती हैं ये आमतौर पर रात्रि में विचरण करती हैं, यानी इनके नेत्र की रेटिना में ऐसे कोशिकाएं होती हैं जो मंद प्रकाश के प्रति संवेदनशील होती हैं, यानी इस प्रकार के पक्षियों के नेत्रों की रेटिना में शंकुओं की संख्या कम होती है और शलाकाओं की संख्या अधिक होती है। इस प्रकार हम लिख सकते हैं कि रात्रि पक्षियों के नेत्रों में शलाकाओं की संख्या की अपेक्षा शंकुओं की संख्या कम होती है। अब हम देखेंगे प्रश्न संख्या सात और आठ। इन दोनों प्रश्नों में हमें सही विकल्प को छांटना है। प्रश्न संख्या सात में पूछा गया है, आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है। ऑप्शन दिया गया है सदैव, कभी-कभी, विशेष दशाओं में या कभी नहीं। इसका सही जवाब होगा सदैव। प्रकाश के परावर्तन के समय आपतन कोण का मान हमेशा परावर्तन कोण के बराबर होता है। इस प्रकार इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन वन यानी सदैव। प्रश्न संख्या आठ में पूछा गया है, समतल दर्पण द्वारा बनाया गया प्रतिबिंब होता है। पहला ऑप्शन है आभासी, दर्पण के पीछे तथा आवर्धित। दूसरा ऑप्शन है आभासी, दर्पण के पीछे तथा बिंब के साइज के बराबर। तीसरा ऑप्शन है वास्तविक, दर्पण के पृष्ठ पर तथा आवर्धित। और अंतिम ऑप्शन दिया गया है वास्तविक, दर्पण के पीछे तथा बिंब के साइज के बराबर। किसी वस्तु का समतल दर्पण के द्वारा जो प्रतिबिंब बनता है वह प्रतिबिंब दर्पण के पीछे बनता है। यह प्रतिबिंब आभासी होता है, अर्थात इस प्रतिबिंब को किसी पर्दे पर उतारा नहीं जा सकता है। और ये जो प्रतिबिंब होता है इसकी साइज वस्तु यानी बिंब के साइज के बराबर होता है। यानी इस प्रश्न का सही जवाब होगा ऑप्शन ख, आभासी, दर्पण के पीछे तथा बिंब के साइज के बराबर।
अगला है प्रश्न संख्या नौ, क्लाइडोस्कोप की रचना का वर्णन कीजिए। अब आइए इस प्रश्न का हम उत्तर लिखते हैं। क्लाइडोस्कोप एक बेलनाकार ट्यूब होती है जिसमें दर्पण की तीन आयताकार पट्टियां प्रिज्म की आकृति में लगा होता है। क्लाइडोस्कोप एक विशेष प्रकार की यंत्र होती है। इसमें दर्पण की तीन आयताकार पट्टियों को आपस में जोड़कर प्रिज्म की आकृति में लगाया जाता है। यह एक बेलनाकार ट्यूब की तरह होती है। ट्यूब के एक सिरे को एक ऐसी डिस्क से बंद कर देते हैं जिसमें अंदर का दृश्य देखने के लिए एक छिद्र होता है। आप देख सकते हैं चित्र में ट्यूब के एक सिरे को एक डिस्क से बंद कर दिया जाता है और इस डिस्क के बीचों बीच एक छिद्र होता है जिसके अंदर हम वस्तुओं को देख सकते हैं। ट्यूब के दूसरे सिरे पर समतल कांच की एक वृत्ताकार प्लेट दर्पणों को छूते हुए लगा देते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं कि चित्र में बेलनाकार ट्यूब के एक सिरे पर एक वृत्ताकार कांच की प्लेट को दर्पणों को छूते हुए लगाया जाता है। इस प्लेट पर छोटे-छोटे रंगीन कांच के टुकड़े रख देते हैं जिनकी बहु प्रतिबिंब दिखाई देती है। इस प्रकार क्लाइडोस्कोप की रचना कर लेते हैं। अभ्यास का अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या दस। इसमें पूछा गया है मानव नेत्र का एक नामांकित रेखाचित्र बनाइए। अब आइए मानव नेत्र का एक रेखाचित्र बनाते हैं और विभिन्न भागों को नामांकित करते हैं। मानव नेत्र का रेखाचित्र कुछ इस प्रकार होती है। नेत्र का सबसे अगला हिस्सा जो कि हल्की सी फूली हुई होती है, इससे कॉर्निया कहा जाता है। ये पारदर्शी होती हैं और प्रकाश सर्वप्रथम नेत्र में कॉर्निया से होकर ही गुजरती है। इसके अलावा कॉर्निया के पीछे कुछ पेशीय संरचना होती है जिससे परितारिका कहा जाता है। परितारिका बीच में एक छिद्र मुहैया कराती है और इसी छिद्र के द्वारा प्रकाश नेत्र के अंदर प्रवेश करती है। इस छिद्र को पुतली कहा जाता है। पुतली का आकार परितारिका द्वारा नियंत्रित किया जाता है। हमारे नेत्र में एक नेत्र लेंस होती है जो बीच में मोटा और किनारे पतला होता है। नेत्र लेंस प्रकाश के अपवर्तन के द्वारा एक सुस्पष्ट प्रतिबिंब नेत्र की रेटिना पर बनाती है। रेटिना नेत्र का पिछला हिस्सा होता है जो काफी सुग्राही होती है। रेटिना में कई प्रकार के तंत्रिका कोशिका होती हैं, जैसे कि शंकु कोशिका, शलाका कोशिका, इस प्रकार। ये रेटिना जो है ये बहुत ही सुग्राही होती हैं। इस प्रकार मानव नेत्र का नामांकित रेखाचित्र तैयार है और अब हम अगला प्रश्न देखते हैं।
अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 11। यह प्रश्न बताता है गुरमीत लेजर टॉर्च के द्वारा क्रियाकलाप 16.8 को करना चाहता था, उसके अध्यापक ने ऐसा करने से मना किया। क्या आप अध्यापक की सलाह के आधार की व्याख्या कर सकते हैं? आपके किताब में क्रियाकलाप 16.8 में यह बताया गया है कि किस प्रकार हम टॉर्च की रोशनी से आंख की पुतली के आकार को देख सकते हैं। यह प्रयोग गुरमीत ने लेजर टॉर्च के द्वारा करना चाहा, परंतु अध्यापक ने ऐसा करने से मना किया। इसका क्या कारण है, इसका व्याख्या हमें इस प्रश्न के जवाब में करना है। तो आइए इस प्रश्न का हम उत्तर लिखते हैं। लेजर टॉर्च का प्रकाश नेत्र की रेटिना को हानि पहुंचाता है। लेजर टॉर्च से निकलने वाली प्रकाश हमारे नेत्र की रेटिना के लिए हानिकारक होती है। इससे नेत्र संबंधी स्थायी समस्या आ सकती है। इसलिए अध्यापक ने लेजर टॉर्च के साथ इस क्रियाकलाप को करने से मना किया। अब हम अगला प्रश्न देखते हैं। चूंकि ये प्रश्न का जवाब पूरा हुआ, अब हम देखेंगे प्रश्न संख्या 12। प्रश्न संख्या 12 बताता है, वर्णन कीजिए कि आप अपने नेत्रों की देखभाल कैसे करेंगे। आइए इस प्रश्न का हम उत्तर लिखते हैं। नेत्रों की देखभाल निम्नलिखित तरीकों से की जा सकती है। पहला, सूर्य या किसी शक्तिशाली प्रकाश स्रोत को कभी भी सीधा नहीं देखना चाहिए। किसी भी शक्तिशाली प्रकाश की स्रोत जैसे कि सूर्य इत्यादि को सीधे तौर पर नहीं देखना चाहिए, क्योंकि इसमें हमारे नेत्र की रेटिना को क्षति पहुंचती है। नेत्रों में धूल के कण गिर जाने पर स्वच्छ जल से धोना चाहिए। नेत्रों को कभी भी रगड़ना नहीं चाहिए। अगर किसी कारण से नेत्रों में धूल के कण गिर जाए तो किसी भी हाल में हमें नेत्रों को रगड़ना नहीं चाहिए, बल्कि हमें स्वच्छ जल से नेत्रों को धोना चाहिए। पठन सामग्री को सदैव दृष्टि की सामान्य दूरी पर रखकर पढ़ना चाहिए। अगर हम अपने पठन सामग्री को नेत्र के बहुत ही करीब रखकर या बहुत ही दूर रखकर पढ़ते हैं, इसमें हमारे नेत्रों पर दबाव बढ़ता है। इसीलिए पठन सामग्री को सदैव दृष्टि की सामान्य दूरी पर रखकर ही पढ़ना चाहिए। विटामिन ए नेत्रों के लिए आवश्यक है, अतः विटामिन ए युक्त खाद्य पदार्थ जैसे कि दूध, पालक, आम, गाजर इत्यादि पर्याप्त मात्रा में लेनी चाहिए। बहुत अधिक या बहुत कम प्रकाश नेत्रों के लिए हानिकारक है। हमें उपयुक्त प्रकाश में ही पढ़ना चाहिए। नेत्र संबंधी किसी समस्या होने पर हमें तुरंत डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। इस प्रकार इस प्रश्न का जवाब पूरा हुआ। अब हम अगला प्रश्न देखते हैं।
अब देखेंगे अगला प्रश्न, यानी प्रश्न संख्या तेरह। यह प्रश्न बताता है, यदि परावर्तित किरण आपतित किरण से 90 डिग्री का कोण बनाए तो आपतन कोण का मान कितना होगा? अब आइए इस प्रश्न का हम उत्तर लिखते हैं। हम कल्पना करते हैं कि दर्पण की एक सतह है। दर्पण की सतह पर प्रकाश की एक किरण किसी आपतन बिंदु पर आपतित हो रही है। अब परावर्तन के बाद ये किरण परावर्तित हो जाती हैं। अब आपतन बिंदु पर हम एक अभिलंब डालेंगे। जैसा कि प्रश्न में बताया गया है कि परावर्तित किरण आपतित किरण से 90 डिग्री का कोण बनाती है, यानी दोनों किरणों के मध्य का जो कोण है वह है 90 डिग्री। अब हम कल्पना करते हैं कि आपतन कोण का मान x है और परावर्तन कोण का मान भी x ही होगा, जैसा कि हम जानते हैं कि प्रकाश के परावर्तन के प्रथम नियम से। तो अब हम लिख सकते हैं कि x plus x is equal to ninety degree, यानी दोनों कोण का जो योग होगा वह 90 डिग्री होगा, जैसा कि डायग्राम में बताया जा रहा है। इस प्रकार अब हम लिख सकते हैं two x is equal to ninety degree, x is equal to ninety degree divided by two, यानी x is equal to forty five degree, यानी आपतन कोण का मान जो होगा वह 45 डिग्री होगा और परावर्तन कोण का मान भी 45 डिग्री ही होगा। अतः हम लिख सकते हैं कि आपतन कोण का मान 45 डिग्री है। इस प्रकार इस प्रश्न का जवाब पूरा हुआ। अब हम अगला प्रश्न देखते हैं। अगला है प्रश्न संख्या चौदह। यदि दो समांतर समतल दर्पण एक दूसरे से 40 सेंटीमीटर के अंतराल पर रखे हों तो इनके बीच रखी एक मोमबत्ती के कितने प्रतिबिंब बनेंगे? इस प्रश्न में बताया जा रहा है कि दो समतल दर्पण एक दूसरे से 40 सेंटीमीटर की दूरी पर रखे गए हैं। इन दोनों समतल दर्पणों के मध्य में एक मोमबत्ती को रखा गया है। इस मोमबत्ती के कितने प्रतिबिंब बनेंगे ये हमें बताना है। इसका सही जवाब होगा अनंत प्रतिबिंब, क्योंकि दो समतल दर्पण जब एक दूसरे के आमने सामने हो तो ऐसी स्थिति में मोमबत्ती के अनंत प्रतिबिंब बनेंगे, क्योंकि प्रकाश के पुनः परावर्तन अर्थात बार बार परावर्तन के कारण मोमबत्ती के अनंत प्रतिबिंब बनेंगे। अब प्रश्न संख्या पंद्रह। दो दर्पण एक दूसरे के लंबवत रखे हैं। प्रकाश की एक किरण एक दर्पण पर 30 डिग्री के कोण पर आपतित होती है, जैसा कि चित्र सोलह दशमलव एक नौ में दर्शाया गया है। दूसरे दर्पण से परावर्तित होने वाली परावर्तित किरण बनाइए। इस प्रश्न में हमें एक डायग्राम दिया गया है। इसमें दो समतल दर्पण एक दूसरे के लंबवत रखे हैं, एक दूसरे के परपेंडिकुलर रखे गए हैं। प्रकाश की एक किरण प्रथम दर्पण पर 30 डिग्री के कोण पर आपतित हो रही है, जैसा कि चित्र में दिखाया जा रहा है।
दूसरे दर्पण से परावर्तित होने वाली परावर्तित किरण बनाना है हमें। पहली किरण का परावर्तन होता है और इसमें परावर्तन कोण का मान भी 30 डिग्री ही होता है, जैसा कि चित्र में वर्तमान में दिखाया जा रहा है। अब इस परावर्तित किरण दूसरे दर्पण से टकराती है और इसका पुनः परावर्तन होता है। अब इस आपतन बिंदु पर हम एक अभिलंब खींचेंगे। अब हम क्या करेंगे, ज्यामिति के अनुसार जब ये 30 डिग्री तो ये भी 30 डिग्री होगा। इस प्रकार प्रकाश के परावर्तन के प्रथम नियम के अनुसार ये कोण भी 30 डिग्री ही होगा। इस प्रकार हम क्या देखते हैं कि जो आपतित किरण है जो प्रथम दर्पण पर आ रही है, ये किरण और वह किरण जो दूसरे दर्पण से परावर्तित हो रही है, दोनों किरण एक दूसरे के समानांतर होती हैं। इस प्रकार इस प्रश्न में दिया गया डायग्राम पूरा हुआ। अब हम अगला प्रश्न देखते हैं। अब देखेंगे प्रश्न संख्या 16। चित्र सोलह दशमलव दो शून्य में दर्शाए अनुसार बुझो को एक समतल दर्पण के ठीक सामने पार्श्व से कुछ हटकर एक किनारे ए पर खड़ा होता है। क्या वह स्वयं को दर्पण में देख सकता है? क्या वह पी, क्यू तथा आर पर स्थित वस्तुओं के प्रतिबिंब भी देख सकता है? जैसा कि चित्र में दिखाया जा रहा है, बुझो जो कि ए द्वारा सूचित किया जा रहा है वह दर्पण के किनारे से थोड़ा हटकर खड़ा है। अब हमें यह बताना है क्या वह स्वयं को दर्पण में देख सकता है। साथ ही साथ हमें यह भी बताना है कि क्या बूझो पी, क्यू तथा आर पर स्थित वस्तुओं का प्रतिबिंब दर्पण में देख सकता है। तो आइए सबसे पहले हम इसको डायग्राम के जरिए समझने का प्रयास करते हैं, उसके बाद हम इसका उत्तर लिखेंगे। एक बात हम आपको बता दें कि जो भी हम डायग्राम बनाएंगे ये जस्ट आपको समझाने के लिए बनाया जा रहा है। एग्जाम में इस डायग्राम को आपको बनाना नहीं है, बल्कि इसको समझने के लिए आपको दिखाया जा रहा है। प्रश्न में दिए गए चित्र में आप देख सकते हैं कि बूझो दर्पण से किनारे हटकर थोड़ी दूरी पर है, अर्थात बूझो अपना प्रतिबिंब दर्पण में नहीं देख सकता है, क्योंकि बूझो से निकली हुई प्रकाश की किरणें दर्पण से परावर्तित होकर वह पुनः बूझो तक नहीं पहुंचती हैं, अर्थात बूझो के सामने दर्पण का कोई भाग नहीं है, इसलिए बूझो स्वयं का प्रतिबिंब नहीं देख सकता है। अब अगर हम बात करें कि क्या बूझो पी का प्रतिबिंब दर्पण में देख सकता है, तो इसका जवाब होगा हाँ, क्योंकि पी से निकली हुई किरण परावर्तित होकर बूझो तक पहुंचती है, अर्थात बूझो पी का प्रतिबिंब दर्पण में देख सकता है।
इसी प्रकार Q का प्रतिबिंब भी बूझो आसानी से दर्पण में देख सकता है, क्योंकि Q से निकलने वाली प्रकाश की किरणें परावर्तित होने के बाद बूझो तक पहुंचती हैं। लेकिन अगर हम बात करें आर की, तो आर का कोई प्रतिबिंब बूझो नहीं देख पाएगा, क्योंकि आर जो है वह दर्पण से बहुत ही दूरी पर है और इस प्रकार आर से निकलने वाली प्रकाश की किरण परावर्तित होने के पश्चात बूझो तक नहीं पहुंच पाती है और इस प्रकार बूझो आर का प्रतिबिंब दर्पण में नहीं देख सकता है। इस प्रकार इस प्रश्न को बारीकी से समझने के बाद अब आइए हम इस प्रश्न का उत्तर लिखते हैं। बूझो अपनी छवि खुद नहीं देख सकता क्योंकि वह दर्पण के सामने खड़ा नहीं है। बूझो P और Q को देख पाएंगे क्योंकि P और Q से परावर्तित किरणें उसकी आंखों तक पहुंचेंगे। बूझो R को नहीं देख सकता है क्योंकि R से परावर्तित किरण उसकी आंखों तक नहीं पहुंच पाएंगे। अब प्रश्न संख्या सत्रह, सत्रह का ए, ए पर स्थित किसी वस्तु के समतल दर्पण में बनने वाले प्रतिबिंब की स्थिति ज्ञात कीजिए, जैसा कि चित्र में दिखाया जा रहा है। इस चित्र में दिखाए गए डायग्राम को देखकर हमें यह बताना है कि ए पर स्थित किसी वस्तु के समतल दर्पण में बनने वाले प्रतिबिंब की स्थिति क्या होगी, यानी ए जो है इसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा। तो आप देख सकते हैं कि किसी वस्तु का प्रतिबिंब दर्पण के पीछे बनता है और वह उतनी ही दूरी पर बनता है जितनी दूरी पर वस्तु और दर्पण की दूरी होती है। इस प्रकार जो इस एनिमेशन के जरिए दिखाया जा रहा है, इस बिंदु पर ए का प्रतिबिंब बनेगा। प्रश्न बी में पूछा गया है, क्या स्थिति बी से पहेली प्रतिबिंब को देख सकती है? पहेली किस बिंदु पर स्थित है? स्थिति बी पर। इस स्थिति से क्या ए का प्रतिबिंब देखा जा सकता है? जवाब होगा हाँ, क्योंकि ए से निकलने वाली प्रकाश की किरणें परावर्तन के पश्चात बी तक पहुंच सकती हैं, इसीलिए ए का प्रतिबिंब बी स्थान से देखा जा सकता है। प्रश्न सी में पूछा गया है, क्या स्थिति सी से बूझो इस प्रतिबिंब को देख सकता है? जवाब होगा हाँ, क्योंकि ए से निकलने वाले प्रकाश की किरणें परावर्तन के पश्चात सी तक यानी बूझो तक पहुंच सकता है, इसीलिए बूझो सी स्थान से ए का प्रतिबिंब देख सकता है। प्रश्न डी में बताया जा रहा है, जब पहेली बी से सी पर चली जाती है तो ए का प्रतिबिंब किस ओर खिसक जाता है।
जैसा कि आप जानते हैं कि किसी भी वस्तु का प्रतिबिंब तभी खिसकता है जब वह वस्तु या फिर दर्पण अपना स्थान बदलता है, परंतु इस स्थिति में न तो ए अपना स्थान बदलता है और न ही दर्पण अपना स्थान बदलता है, बल्कि पहेली बी से सी तक पहुंच आती है। तो ऐसी स्थिति में ए का प्रतिबिंब किसी ही भी ओर नहीं खिसकेगा। इस प्रकार सभी प्रश्नों को बारीकी से समझने के बाद अब आइए इन सभी प्रश्नों का हम उत्तर लिखते हैं। ए का उत्तर हम लिखेंगे, ए पर स्थित वस्तु का प्रतिबिंब दर्पण के पीछे उतनी ही दूर पर बनेगा जितनी दूर पर वस्तु दर्पण के सामने रखी है। इसी प्रकार बी का उत्तर हम लिखेंगे, हाँ, स्थिति बी से पहले इस प्रतिबिंब को देख सकती है। इसी प्रकार सी का उत्तर हम लिखेंगे, हाँ, स्थिति सी से बुझो इस प्रतिबिंब को देख सकती हैं। अब डी का उत्तर हम ऐसे लिखेंगे, ए का प्रतिबिंब उसी स्थान पर रहेगा। प्रतिबिंब का स्थान तभी बदलेगा जब वस्तु या दर्पण का स्थान बदले। इस प्रकार इस प्रश्न का जवाब पूरा हुआ। तो स्टूडेंट्स, इस video के माध्यम से हमने पूरे चैप्टर में दिए गए सभी प्रश्नों का उत्तर समझाने का प्रयास किया। उम्मीद करता हूं ये video आपके लिए काफी हेल्पफुल हुई होगी और इस video से आपने काफी कुछ सीखा होगा। ये video आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। साथ ही इस video को अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो इसको लाइक जरूर कर दें। अगर आप हमारे YouTube channel science platform को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके ऑल पर सिलेक्ट कर लें ताकि हर नए वीडियोस की अपडेट्स इमीडिएटली आप तक पहुंच सके। स्टूडेंट्स, तब तक के लिए बाय।